कल पावस्टार पवन सिंग का बहुत ही बड़ा सॉंग रिलीज होने वाला है यह यह कहले कि कल पावस्टार पवन सिंग का इस साल का सबसे बड़ा सॉंग रिलीज होगा और इस सॉंग के लिए पवन सिंग के फैंस भी बेकरार है सभी ने कमर कसली है आपको ये जान कर ताज़ुब होगा कि पहली बार बोचपुरी इंडस्ट्री में किसी भी गाने का जो मोशन पोस्टर है वो ट्रेंड किया है और वो भी ट्रेंड किया है तो नमबर टू तक पहुचा है फिर उसके बाद ट्रीजर ट्रेंड किया लेकिन गलती एक हो गई इस गाने का ट्रीजर तो ट्रेंड किया लेकिन इस गाने का ट्रेलर ट्रेंड नहीं किया गलती अगर आप देखने जाएं तो कहा हो गई कहा चूक हो गई यह सब ही सोच रहे हैं तो हम आपको बता देते हैं कि पावस्टार पावन सिंग के फैन से तो कुछ गलती नहीं लेकिन सारे गामा हम भोजपुरी से एक दलती हो गई है सारे गामा हम भोजपुरी ने ट्रीजर, ट्रेलर, मोशन पोस्टर कुछ इस कदर बैक टू बैक रिलीज किया कि फैन्स थोड़े कन्फ्यूज हो गए आपको ये भी बता देते हैं कि जो ट्रीजर रिलीज हुआ वो ट्रेलर के एक दिन पहले रिलीज हुआ और इसी में पावस्चार पवन सिंग के फैन्स जो है काफी जादा कन्फ्यूज हो गए जी हाँ, कन्फ्यूज इस कदर हुए कि उन्हें ये लगा जो ट्रीजर है वो कहीं ट्रेलर तो नहीं ये कन्फ्यूजन उनके फैन्स तक नहीं जो मीडिया करमी है उन तक भी ये कन्फ्यूजन बराबर बरकरार रहा हाँ ये बात और है कि सारे गामा हम भोजपूरी ने जब इसे रिलीज किया था तो ट्रीजर कहकर ही रिलीज किया सभी को ये लगा ट्रीजर के जस्ट बाद गाना रिलीज कर दिया जाएगा ट्रेलर तो आएगा ही नहीं लेकिन ट्रेलर के लिए भी बकायदा सारे गामा हम भोजपुरी ने उसका प्रमोशन किया लेकिन कहीं न कहीं चूक हो ही गई, खैर कोई बात नहीं, लेकिन कल जो गाना रिलीज हो रहा है, इसके लिए सारे गामा हम भूझपुरी को कन्फ्यूजन बिल्कुल क्रियेट नहीं करना है, साथ ही साथ पवन सिंग के फैंस को भी हमारे द्वारा या और भी न्यूस चैनलों द्वारा ये रिपोर्ट मिल ही रही है कि कल गाना रिलीज हो रहा है, तो इसके लिए वो प्रिपेर तो रही सकते हैं, अगर ये गलती नही हुई तो नमबर वन पर ट्रेंड जरूर करेगा पावस्टार पवन सिंग का ये गाना